Hey everyone, I am Pawan from TCML and uh, right now I am doing MBBS internship and uh, in this video हम आपसे बात करेंगे थ्री पॉइंट के ऊपर। नंबर वन क्या है? Scalpel, number two surgical blade and number three handle. और देखिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि सर इन तीन चीज़ों को हम कहाँ यूज करते हैं। तो देखिए जितने भी सर्जिकल प्रोसीजर होते हैं ना, जस्ट लाइक हमें हाइड्रोसिल की सर्जरी करनी है, हर्निया की सर्जरी करनी है, ओपन कोलिसिस्टेक्टमी करनी है, या फिर बोल दीजिए अपेंडिक्स की सर्जरी करनी है। ओवरऑल जिन भी सर्जिकल प्रोसीजर के अंदर हमें बॉडी के ऊपर इंसिजन देना होता है, कट लगाना होता है, तो ऑफकोर्स उस जगह पर हम इन तीनों चीज़ों का यूज करेंगे, मतलब कि scalpel, surgical blade and handle का यूज करेंगे। एंड वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक स्पेशल Surgical blade के बारे में बताना चाहता हूं, और वो Surgical blade कौन सी है? ट्वेल्व नंबर की, आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा। एंड जो ये ट्वेल्व नंबर की Surgical blade होती है ना, इसका एक स्पेशल शेप होता है, मतलब कि ये कर्व्ड शेप की होती है, आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा। तो ओवरऑल आप इसके शेप से इस वाली Blade को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, मतलब कि जब भी आपको कोई कर्व्ड शेप की Blade मिले तो ऑफकोर्स उसका नंबर कौन सा होगा? ट्वेल्व नंबर, मतलब this is twelve number surgical blade. And अब हम आते हैं हमारी वीडियो के ऊपर। एंड वीडियो के अंदर मैंने थ्री वर्ड की बात की थी। नंबर वन क्या है? Scalpel, then surgical blade, then handle. And देखिए सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ Surgical blade की, और आपको अभी वीडियो के अंदर बहुत सारी Surgical blade दिखाई दे रही होगी। और देखिए Surgical blade का आइडेंटिफिकेशन आप सभी को आना चाहिए, क्योंकि NEET PG point of view से Surgical blade का आइडेंटिफिकेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब कि एग्जाम में क्या होगा, आपको डायरेक्ट Blade की इमेज दे देगा कि बताइए इस Blade का नंबर कौन सा है। एंड सबसे पहले आप टेन नंबर की Surgical blade देख रहे हैं, एंड then उसके बाद इलेवन नंबर की Surgical blade है, एंड उसके बाद ट्वेल्व नंबर की Surgical blade है। और देखिए ट्वेल्व नंबर का मैंने बताया ना कि जो भी Blade आपको कर्व्ड शेप की दिखे, मतलब कि कौन से नंबर की है, ट्वेल्व नंबर की Surgical blade. एंड ट्वेल्व के जस्ट बाद मैंने फिफ्टीन नंबर की Surgical blade रख रखी है। ओवरऑल मैंने फोर Surgical blade की बात की। नंबर वन कौन सी है? Ten number, then eleven, then twelve, then fifteen. Okay, and इसके बाद मैंने फोर Blade और रख रखी है। नंबर वन कौन सी है? Twenty number surgical blade, and then इसके बाद कौन सी है? Twenty two number, then twenty three number, then twenty four number. Okay, तो ओवरऑल सारी ब्लेड्स का आइडेंटिफिकेशन आपको आना चाहिए। एंड जो ट्वेंटी नंबर की Surgical blade है और ट्वेंटी टू नंबर की Surgical blade है, इन दोनों में ओनली शेप का डिफरेंस है। मतलब कि ट्वेंटी नंबर यानी कि बीस नंबर की छोटी होती है, और इसी ट्वेंटी नंबर Blade को अगर मैं साइज में बड़ा कर दूं तो क्या बोल दूंगा? Twenty three number surgical blade. आप दोनों को एक साथ देखिए। एंड जो ट्वेंटी थ्री नंबर है, ट्वेंटी फोर नंबर है, इनमें भी ओनली साइज का डिफरेंस है। ट्वेंटी थ्री नंबर वाली छोटी है और ट्वेंटी फोर नंबर वाली बड़ी है। मतलब कि ट्वेंटी थ्री नंबर Blade को अगर मैं बड़ा कर दूं तो ऑफकोर्स क्या बन जाएगी? ट्वेंटी फोर नंबर Blade बन जाएगी। दोनों को आप एक साथ देखना।
एंड इसी के साथ आपको एक और कन्फ्यूजन हो सकता है और वो क्या है, ten number surgical blade, twenty number surgical blade and twenty two number surgical blade. तो देखिए मैं इन तीनों Blade को आपको एक साथ दिखा रहा हूँ। सबसे पहले कौन सी है, ten number, then twenty number, then twenty two number. और देखिए इनमें भी साइज़ का डिफरेंस है। जो टेन नंबर वाली है वो छोटी है, ट्वेंटी वाली थोड़ी बड़ी है एंड ट्वेंटी टू नंबर वाली बहुत ही ज़्यादा बड़ी है। ओके, I hope आप समझ गए होंगे। एंड जो ये Blade होती है इन्हें हम डायरेक्ट तो यूज नहीं कर सकते हैं, मतलब कि अज्यूम कीजिए मुझे हाइड्रोसिल की सर्जरी करनी है तो ऑफकोर्स मैं क्या करूँगा, स्क्रोटम के ऊपर इंसिजन दूंगा। मतलब स्क्रोटम में होता है ना मीडियन रेफे, उसके जस्ट पैरेलल मुझे क्या देना होता है, इंसिजन। किसके अंदर, हाइड्रोसिल की सर्जरी के अंदर। ओके, तो ओवरऑल मुझे इंसिजन देना है। तो यूँ थोड़ी है कि यार मैं Blade निकालूंगा सीधी, मतलब Surgical blade निकाली और सीधा इंसिजन दे दिया, ऐसा नहीं करूँगा। सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो Blade होती है उसे Handle के ऊपर लगाते हैं। तो देखिए मैंने तीन पॉइंट बताए थे ना, Scalpel, Surgical blade और Handle. तो अब मैं किसकी बात करूँगा, Handle की। एंड मोस्ट कॉमन आप टू टाइप के Handle पढ़ते हो। सबसे पहले कौन सा होता है, तीन नंबर का Handle, एंड सेकंड नंबर पे कौन सा होगा, फोर नंबर का Handle. और आप अभी इस वीडियो के अंदर फोर नंबर का Handle देख रहे हैं। एंड इस Handle के ऊपर हम क्या लगाते हैं, Surgical blade. और देखिए जो ट्वेंटी नंबर Surgical blade है, ट्वेंटी टू नंबर है, ट्वेंटी थ्री नंबर है और ट्वेंटी फोर नंबर है, मतलब कि बाद वाली फोर Surgical blade है, इन सबके लिए कौन सा Handle होता है, फोर नंबर का सर्जिकल Handle होता है। मतलब कि ये सारी Blade फोर नंबर के Handle के ऊपर एकदम फिट आती है। एंड स्टार्टिंग की जो फोर Blade है ना, मतलब कि ten number, eleven number, twelve number और फिफ्टीन नंबर, ये सारी Blade तीन नंबर के Handle पर एकदम फिट आती है। और देखिए ये याद करने का भी नहीं है, आप सीधा Blade वाली इमेज पे जाइए। तो देखिए स्टार्टिंग की जो फोर Blade है और उन ब्लेड्स के ऊपर Handle के लिए जो कट्स है, जो ग्रूव है, वो थोड़ी छोटी है। एंड बाद वाली जो चार Blade है, मतलब कि बीस नंबर, बाईस नंबर, तेईस नंबर, चौबीस नंबर, इन चारों Blade के ऊपर Handle के लिए जो कट है, Handle के लिए जो ग्रूव है, वो थोड़ी बड़ी है। देखिए स्टार्टिंग की चारों Blade एंड बाद वाली चारों Blade, इनके कट्स के ऊपर आप गौर कीजिए, मतलब कि Handle के लिए जो कट्स है ना Blade के ऊपर, उस पर आप गौर कीजिए। स्टार्टिंग के चारों Blade मतलब कि दस, ग्यारह, बारह, पंद्रह, इनके जो कट है वो छोटे हैं और जो बाद की चार Blade है यानी कि बीस, बाईस, तेईस, चौबीस, इनके कट बड़े हैं। ओवरऑल स्टार्टिंग की चारों Blade के लिए Handle नंबर थ्री यूज करते हैं और बाद वाली चारों Blade के लिए Handle नंबर फोर यूज करते हैं। और देखिए मैं आपको प्रैक्टिकली दिखा भी देता हूँ। अभी मेरे पास क्या है, फोर नंबर का Handle एंड स्टार्टिंग की जो चार Blade है इनमें से मैं रेंडमली पिक कर रहा हूँ बारह नंबर की Blade एंड मैं इस चार नंबर के Handle पर बारह नंबर की Blade को फिट कर रहा हूँ। तो देखिए बारह नंबर की Blade फोर नंबर के Handle पर आई नहीं रही, मतलब कि फिट नहीं हो रही है, क्योंकि Blade के अंदर जो Handle का कट है वो छोटा है और जो हमारा चार नंबर का Handle है वो बड़ा है। एंड इसी फोर नंबर Handle को अब मैं बाद वाली फोर Blade यानी कि बीस, बाईस, तेईस, चौबीस, इनमें से मैं रैंडमली कोई सी भी Blade पे लगा रहा हूँ। अज्यूम कीजिए मैंने बीस नंबर की Blade उठाई और इसके ऊपर चार नंबर का Handle लगाया।
तो देखिए जो 20 नंबर की Blade है वो 4 नंबर के हैंडल पर एकदम इजीली फिट हो गई। ओवरऑल बाद वाली चार Blade के लिए हम 4 नंबर का हैंडल यूज करेंगे एंड स्टार्टिंग की 4 Blade के लिए हम 3 नंबर का हैंडल यूज करेंगे। एंड जो Surgical blade है और जो हैंडल है, अगर हम इन दोनों को आपस में कनेक्ट कर दें तो अब इस सारे को एक साथ क्या बोलते हैं, Scalpel. मतलब कि मैं यूँ बोल सकता हूँ कि scalpel is equal to surgical blade plus handle. Okay, तो ओवरऑल जो तीन वर्ड थे ना, Scalpel हो गया, Surgical blade हो गया, हैंडल हो गया, ये तीनों वर्ड आपके क्लियर हो गए होंगे। एंड जो Surgical blade होती है इन्हें किससे स्टेरिलाइज करते हैं, रेडिएशन से। एंड रेडिएशन भी कौन सी यूज करते हैं, गामा रेडिएशन। देखिए Surgical blade के जो रेपर है इनके ऊपर एकदम क्लियर मेंशन है, आर मतलब रेडिएशन और कौन सी, गामा रेडिएशन। एंड आज से नियर अबाउट तीन चार दिन पहले मैंने TCML पर एक शॉर्ट अपलोड किया था और उसका टॉपिक क्या था, आईयूडी यानी कि इंट्रायूटेराइन डिवाइस। एंड आईयूडी के अंदर मैंने कॉपर डिवाइस की बात की थी और आपको अभी वीडियो के अंदर टू कॉपर डिवाइस दिख रहे होंगे। नंबर वन कौन सा है, कॉपर थ्री एट जीरो ए और दूसरा कौन सा है, कॉपर थ्री सेवेंटी फाइव। ओवरऑल जो ये कॉपर डिवाइस है इन्हें भी हम किससे स्टेरिलाइज करते हैं, रेडिएशन से। एंड रेडिएशन भी कौन सी, गामा रेडिएशन, जो कि कौन सी होती है, आयोनाइजिंग रेडिएशन। अरे आप दो पढ़ते हो ना यार, आयोनाइजिंग नॉन आयोनाइजिंग, तो गामा रेडिएशन कौन सी है, ionizing radiation. Overall surgical blade and copper device, copper T वाले डिवाइस, इन दोनों को हम गामा रेडिएशन से स्टरलाइज करते हैं। एंड आज की जो हमारी वीडियो है वो यहीं पर फिनिश होती है। और इस वीडियो में मैंने जितने भी इमेज बताई, मतलब जितनी भी Surgical blade बताई, हैंडल बताई, अगर आपको इनके इमेज डाउनलोड करने हैं तो वो आपको कहाँ मिलेंगे, हमारी ऑफिशियल वेबसाइट एनमेडर डॉट कॉम के ऊपर। एंड वेबसाइट का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। और नेक्स्ट वीडियो के रिगार्डिंग अगर आपके माइंड में कोई भी सजेशन है कि सर अगली वीडियो इस वाले टॉपिक पर अपलोड कर दो, तो ओवरऑल जो भी आपके सजेशन है वो आप हमें बता सकते हैं इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन के अंदर। And bye.